राज के अव्रिश माद्य में पाचाला घोन जमा दो कला की चात्रा हूँ मैं आज आपको एक करोना की इस कंभीर बीमारी की उपलक्ष पर एक छोटी सी कवीता के माद्यम से अपने विचार प्रकट करना चाती हूँ करोना ने ये कैसा कहर यू मचाया है इंसानी इंसान से डर रहा है ये कैसा दिन आया है सला दे रहा हर कोई मुँपर पट्टा लगाओ तो घर सेना बहाँ जना परिवार के साथ दिन बीताओ तो अध्यापक बिन हर बच्चे को कुछ समझ मैना आ रहा है, ऑनलाइन पड़ाई से तो हर बच्चा बिगरता जा रहा है, नन्य नन्य बच्चे को हूँवर दिया जा रहा है, क्या करेगा वो बच्चा जिसे कुछ समझ मैना आ रहा है, हर दिन गर पैटे यह हैं, दिन बीटता चला जा रहा है, क्या करेंगे भविश्रम में हमें कुछ समझ मैना आ रहा है, डॉक्टर अपने घर को छोड़, सब की जान बचा रहे है, फिर भी ना जाने क्यों हर वेक्ति उसकी भावना को ना समझ पा रहे है, घर्व है हमें उस किसान पर जो अनाज को उगा रहा है, उसक वाले परिवार से दूर करोना फैले से रुकवा रहे है, फिर भी ना जाने क्यों लोग घर से बाहर जा रहे है, करोना ने यो कहर मचाया, ये कैसा दिन आया है, हर गली सुनसान होगी, हर घर में मातम चाया है, जिंदगी में कभी सोचा ना था, ऐसा भी दिन आयेगा, अप अपनों की मौत हुगी और अपना ही कंदा ना दे पाएगा ये कैसी महामारी गरीबी को बढ़ा रही है कार खाने बंद करवा रही है और सबसे बड़ी वारी बच्चे को डर्में जेना सिखा रही है अब मैं तवीता के मादन से आपको यह बताना चाहूंगी कि आप करोना से कैसे बच सकते हो और उसे फैनल से कैसे रोका जा सकता है हर तरफ तनहाई च्छाई हर गली संसान है करोना से बचने के लिए सफाई करखना ध्यान है जो सला देरा उसका पालन करो तुम नियमो काना उलंगन करना पुलिस को सालाम करो तुम हाथ दोना बार बार ये सब तुम को सिखाएंगे हाथ दोना बार बार ये सब को तुम सिखाओगे दूरी बना कर बात करना मुह पर पटा लगाओगे आखिर मैं मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि कौन कहता है करोना से हम लोग ना लड़ पाएंगे